नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, देश में काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो अपना खुद का वाहन आर्थिक तंगी के कारण नहीं खरीद पाते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए बिहार सरकार द्वारा मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना का आरंभ किया गया है। दोस्तों, यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारी, जैसे कि मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना क्या है, इसके क्या लाभ है, उद्देश्य, पात्रता, विशेषताएं, महत्वपूर्ण दस्तावेज और यहाँ पर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करके कैसे लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यह योजना बिहार सरकार परिवहन निगम यानी कि transport department government of Bihar द्वारा चलाई जा रही है। इस बिहार मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन स्कीम 2021 के तहत चार सीट से लेकर 10 सीट तक की नई सवारी यानी कि चार टायर से लेकर के 10 टायर तक यानी तीन से 10 टायर के बीच में जितने भी गाड़ी आती है सभी इसके तहत योग्य माने जाएंगे। बिहार राज्य का जो इच्छुक लाभार्थी इस योजना के अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं तो वह बिहार परिवहन निगम की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इस योजना के तहत आवेदन करने वाले आवेदक की जो न्यूनतम आयु एज लिमिट है वो यहाँ पर 21 वर्ष होनी चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें कि गांव में रहने वाले लोगों को अपना व्यापार या आर्थिक कारण के लिए वाहन की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण बहुत से लोग वाहन नहीं खरीद पाते। इस समस्या को देखते हुए बिहार सरकार ने इस मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना 2021 की शुरुआत की है। इस योजना के जरिए ग्रामीण लोगों को तीन या चार पहिए वाहन खरीदने के लिए सरकार द्वारा 50% की सब्सिडी आर्थिक सहायता के रूप में प्रदान की जाएगी। इस बिहार मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के जरिए ग्रामीण लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान होंगे। दोस्तों, यहाँ पर वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना के कुछ मुख्य लाभ के बारे में। दोस्तों, मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत बेरोजगार अनुसूचित जाति यानी कि S C, S T and यहाँ पर ओ बी सी के लोग पंजीकरण करके आवेदन पत्र जमा करके सब्सिडी दरों पर वाहन खरीदने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस योजना में जो लोग किसी प्रकार की वित्तीय सहायता या अवसर न मिल पाने के कारण बेरोजगार हैं, उन्हें भी इस योजना के माध्यम से मदद मिल रही है। इस योजना में लाभार्थियों को पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए चार पहिए या तीन पहिए नया वाहन खरीदने के लिए सब्सिडी के रूप में वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इससे बेरोजगार व्यक्ति रोजगार प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना में बिहार राज्य के लगभग आठ हज़ार चार सौ पाँच ग्राम पंचायतों को शामिल कर उन्हें सहायता प्रदान किए जाने का लक्ष्य है। सरकार द्वारा प्रत्येक ग्राम पंचायतों से पाँच यानी कुल बयालीस हज़ार पच्चीस ऐसे युवा को लाभ प्रदान किया जा रहा है। इस योजना के तहत प्रत्येक पंचायत के लिए वाहनों की खरीद हेतु तीन अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दो अत्यंत पिछड़े वर्ग यानी कि ओबीसी लाभार्थियों को अनुदान दिया जाएगा। दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत अगर आप Form apply करना चाहते हैं तो आपको जो एज लिमिट है वो 21 वर्ष होना चाहिए। लाभार्थी को सरकारी सेवा नियोजित नहीं होना चाहिए, किसी भी ऐसे पद पर नहीं होना चाहिए जो कि सरकार को बिलोंग करता हो। प्रत्येक पंचायत के पाँच योग्य आवेदकों का इस योजना के अंतर्गत चयन किया जाएगा। दोस्तों, अगर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो जिसके लिए यहाँ पर कुछ मुख्य दस्तावेज आपको देने होंगे, तो आइए अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, जो मुख्य दस्तावेज है इसमें मुख्य आता है आवेदक बिहार राज्य का खुद का एक ग्रामीण निवासी होना चाहिए, उसका खुद का एक घर होना चाहिए और उसके पास अपना आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, उसके बाद यहाँ पर शैक्षिक योग्यता यानी कि दसवीं या फिर बारहवीं पास उसको होना ही चाहिए, mobile number, driving licence and यहाँ पर एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो। अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है जो कि मैंने अभी आपको बताया, तो ऐसे में यहाँ पर आप इस योजना के अंतर्गत एलिजिबल है Form apply करने के लिए। दोस्तों, राज्य के जो इच्छुक लाभार्थी इस mukhyamantri gram parivahan yojana 2021 के अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं तो जिसके लिए उन्हें यहाँ पर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। उस लिंक पर जैसे ही वो टैप करते हैं वो बिहार परिवहन निगम के ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएंगे। यहाँ पर आप लोगों के सामने होम पेज ओपन होगा। होम पेज पर आपको ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके पश्चात आपको mukhyamantri gram parivahan yojana के लिंक पर क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एक नया पेज खुल करके आएगा जिसमें आपको for apply online seventh phase click here के लिंक पे क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एक और नया पेज खुलकर आएगा जिसमें आपको सभी महत्वपूर्ण जानकारी भरनी होगी, जैसे कि phone number, password, email address, driving licence. अब आपको इतना कर लेने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार आपका पंजीकरण प्रक्रिया पूरा हो जाएगा। अब आपको ऊपर दिए गए लॉगिन के लिंक पे क्लिक करना है। इसके पश्चात आपके सामने लॉगिन फॉर्म खुल करके आ जाएगा। इसमें पूछी गई जानकारी आपको भरनी होगी। अब आपको लॉगिन के बटन पे क्लिक करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म लिंक पे क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म खुल करके आ जाएगा जिसमें पूछी गई जानकारी आपको ध्यानपूर्वक भरनी होगी। सभी महत्वपूर्ण दस्तावेजों को अटैच करना होगा। अब आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार आपकी जो आवेदन प्रक्रिया है वह सफलतापूर्वक हो जाएगी। दोस्तों, आवेदन स्थिति अगर आप देखना चाहते हैं तो जिसके लिए आपको इसी के आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। अब आपके सामने फिर होम पेज खुलकर आएगा। आपको फिर से ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन पर जाना है। उसके पश्चात यहाँ पर आपको mukhyamantri gram parivahan yojana के लिंक पर क्लिक करना होगा।
अब आपके सामने एक और पेज खुल करके आएगा। इसमें आप पहले से लेकर छठे फेस या फिर सात फेस की आवेदन स्थिति चेक कर सकते हैं। अपने फेस के हिसाब से आवेदन स्थिति चेक करने के लिए आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ से जाकर अपना यूज़र नेम यहाँ पर पासवर्ड डाल के कैप्चा कोड को फिल करके लॉगिन के बटन पर क्लिक करके ईजिली यहाँ पर आप अपने आवेदन की स्थिति को देख सकते हैं। दोस्तों कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के अंतर्गत इजीली Form apply कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।